नहीं, दिल आज मेरा बड़ा खुश है, सातवें आसमान पर है।
हमें बहुत खुशी हो रही है, बहुत खुशी हो रही है कि इसने ये अपना सपना पूरा कर लिया और साथ साथ पूरे परिवार का सपना पूरा कर लिया।
उत्तराखंड की बेटियाँ हमेशा उत्तराखंड का नाम देश और दुनिया में सम्मान से आगे बढ़ाती रही हैं। ऐसा ही एक मौका आकांक्षा गुप्ता ने भी दिया है, जिन्होंने लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश में PCS की परीक्षा क्लियर की है और बल्कि क्लियर ही नहीं की है बल्कि चौथा रैंक भी हासिल करने में कामयाबी हासिल की है। हमारे साथ अपने अनुभव और संघर्ष को बताने के लिए आकांक्षा मौजूद है। आकांक्षा, सबसे पहले तो सवाल यही है कि थोड़ा सा बताइए कि अभी आप क्या फील कर रही हैं, क्या कहेंगी पहली जिस तरह से रिजल्ट आया है, फोर्थ रैंक आपकी आई है।
मुझे तो ये था कि कहीं ना कहीं मेरा लिस्ट में नाम आ जाए तो भी बहुत, मतलब बहुत ही गनीमत की बात होती है, क्योंकि इन सर्विसेज में इतना तगड़ा कंपटीशन है एक एक नंबर के लिए भी कि हम कुछ कह नहीं सकते रिज़ल्ट के डेट तक भी कि हमारा होगा नहीं होगा। और उसमें भी रैंक फोर देखा तो मुझे तो यकीन ही नहीं हुआ कि मेरा ही है। मैं तो पहले अपना रोल नंबर ही देखने भागी, लेकिन उसमें मेरी हेल्प कर दी न्यूज़ चैनल्स ने, उन्होंने खुद ही फ्लैश कर दिया कि उत्तराखंड की आकांक्षा गुप्ता की रैंक फोर आई, तो फिर मुझे लगा कि हाँ मैं ही हूँ, तो वो फीलिंग थोड़ा मुझे सिंक इन होने लगी।
अच्छा, सुबह से बधाइयों के भी काफ़ी ज़्यादा फ़ोन आ रहे होंगे, क्या फैमिली में क्या माहौल है, किस तरह का माहौल?
बहुत ही अच्छा माहौल है। इनफैक्ट मेरे भाई, मेरी मम्मी और मेरे चाचा अभी है नहीं, क्योंकि मेरे भाई का आईआईटी का आज एग्ज़ाम की शिफ्ट पड़ गई है, तो बाकी जो है वो सब बहुत ही इस समय बहुत खुश हैं और बस कॉन्ग्रेचुलेशंस आ रहे हैं मुझे, अपनी स्टेट से भी कॉन्ग्रेचुलेशन आ रहे हैं और उत्तर प्रदेश से भी कॉन्ग्रेचुलेशन मैसेजेस आ रहे हैं सबके।
थोड़ा सा अपने अपने बारे में बताइए आप कि आ, क्या मतलब आ, क्या रूटीन था, किस तरह से आप पढ़ते थे, क्या बचपन से ही सिविल सर्विस में जाने का इरादा था या क्या सोचा था?
जी, मेरा बचपन से मतलब टीनेज में ईयर्स में हो गया था कि हाँ मैं सिविल सर्विसेज में जाऊंगी। वो इसलिए क्योंकि मेरे फादर का रुझान था सिविल सर्विसेज की तरफ। उन्होंने कोशिश की थी पर वो फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से वो नहीं ले पाए थे, तो उन्होंने एक बार मुझे कहा तो मैंने कहा ठीक है मैं करती हूँ। वो मैंने उनके कहने पे स्टार्ट किया 2017 में, लेकिन फिर मुझे था जब मैंने पढ़ा सिलेबस तो मुझे इंटरेस्ट आने लगा, तो फिर मुझे लगा नहीं अब तो ये मेरा सपना है और अब तो इसे मैं खुद ही करूँगी। और ये बात है कि अपना सपना होना ज़रूरी है, क्योंकि छः साल लग गए हैं, तो अगर हम किसी और के सपने के साथ काम करेंगे तो वो नहीं परसेवरेंस रह पाएगी। तो बस यही है कि बिल्कुल छः साल तक निरंतर प्रयास के बाद ये सफलता मुझे मिली है।
अपनी स्कूलिंग के बारे में थोड़ा बताइए, फैमिली का किस तरह का सपोर्ट होता है या कितना ज़रूरी होता है फैमिली का सपोर्ट ऐसे सपने पूरे करने के लिए, और आ, अब सब्जेक्ट क्या थे, थोड़ा सा इसके बारे में बताइए।
मेरा स्कूलिंग देहरादून से ही हुई है, सेंट जूड स्कूल से मैंने स्कूलिंग करी है अपनी ट्वेल्थ तक की पूरी, नर्सरी टू ट्वेल्थ। उसके बाद मैंने BTech computer science and engineering में किया है डीआईटी यूनिवर्सिटी से, जो मेरा 2017 में कंप्लीट हो गया था। मैं प्लेस हो गई थी तीन आईटी कंपनीज़ में। फिर मैंने सीडीएस का एग्ज़ाम दिया था क्योंकि मेरा रुझान इसी तरफ ही था, मेरा दो बार रिटन क्लियर हुआ, लेकिन मैं मेडिकल के लिए गई नहीं क्योंकि आई साइट का मुझे पता चला कि मैं स्पेक्ट्स डालती हूँ, नंबर थोड़ा ज़्यादा है तो मैं वहाँ मेडिकल क्लियर नहीं कर पाऊँगी, तो मैं वहाँ गई ही नहीं। फिर मैं सिविल सर्विसेज की तरफ आ गई। मैंने यूपीएससी दिया है चार बार और ये मेरा पांचवा प्रयास UPPCS में था। इसके अलावा मैंने उत्तराखंड PCS का मेंस भी लिखा हुआ है अभी, और मैंने और हरियाणा और राजस्थान, बिहार के भी और हिमाचल प्रदेश के भी PCS एग्ज़ाम्स दिए थे जब जब हुए हैं।
अच्छा, इससे इससे जाहिर हो जाता है आपने कई राज्यों में जो है PCS के एग्ज़ाम के लिए किया था। आ, और कुछ आ, ऐसी जानकारी जो संघर्ष के दौरान आपको लगा कि काफ़ी थोड़ा आपको लगा कि पांचवी बार तक आप पहुंच गई हैं, कई कई कभी बीच में ऐसा लगा कि अब अब शायद नहीं हो पाएगा, या किसी तरह की कोई परेशानी मानसिक रूप से या किसी तरह से?
जी बिल्कुल, मेरा जो यूपीएससी का इंटरव्यू कॉल था वो एक बार तेरह नंबर से रहा और एक बार दो ही नंबर से रह गया, जबकि मुझे उस साल तो उम्मीद थी कि शायद मेरा फाइनल सिलेक्शन ही हो जाएगा यूपीएससी में, और इंटरव्यू कॉल ना आना और फिर जब मार्कशीट आती है तो उसमें ये देखना कि यार सिर्फ दो ही नंबर से रह गया था, तो बिल्कुल दिल तोड़ देता है। इसके बाद मैंने UPPCS में जो फोर्थ अटैम्प्ट दिया था, मैं इंटरव्यू तक गई थी लेकिन मेरा फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ था, तो वहाँ पे भी बहुत ही मुझे हताशा लगी थी। इसके अलावा मैंने जो 2022 का यूपीएससी दिया था उसमें मेरा प्रीलिम्स का जो जीएस मेन पेपर होता है वन, वो क्लियर हो रहा था और जो क्वालिफाइंग पेपर है वो नहीं क्लियर हुआ मेरी सिली मिस्टेक की वजह से। तो बिल्कुल जगह जगह पर ऐसा रहा कि ये भगवान ही नहीं चाह रहा शायद, लेकिन अब तो ये जब मैंने रैंक फोर देखा तो मुझे लगा भगवान शायद और बहुत ही अच्छा चाह रहा था इतने सालों से कि बस अच्छे के लिए ही होता है।
मतलब जो होता है वो अच्छे के लिए होता है। अच्छा, अगला सवाल मेरा ये है कि जब आप PCS देते हैं, PCS का सपना देखते हैं, तो सबसे इम्पोर्टेंट आपको क्या लगता है, क्या किस चीज़ को आप सबसे इम्पोर्टेंट मानती हैं इस यहाँ तक पहुँचने के लिए?
पेशेंस और रिवीजन को एक अपने जो सोर्सेज हैं उसको लिमिटेड रखें और उसको बार बार रिवाइज करें और प्रैक्टिस करें, उसी से हो जाएगा सिलेक्शन बस।
आखिरी सवाल मेरा ये है कि बहुत सारे यूथ जो है जो सिविल सर्विस के लिए प्रयासरत हैं, उनको आप क्या कहना चाहेंगी, क्या उन्हें करना है और आ, क्या किस तरह का रूटीन उन्हें बनाना होगा, फैमिली में किस तरह से रहना होगा, या फिर दूसरे जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो कैसे करनी होगी, उनको थोड़ा सा कुछ सुझाव।
देखिए, रूटीन मेरा कुछ ऐसा नहीं था कि फ़िक्स था छः घंटे का, आठ घंटे का, और मैं ऐसा सजेस्ट भी नहीं करूँगी क्योंकि जब आपका दिमाग ही साथ नहीं देगा तो हम पढ़ेंगे तो वो हमें याद नहीं रहेगा। तो जब मन करता है पढ़ें और जब नहीं मन करता है छोड़ दें, लेकिन ये कोशिश करें कि हर रोज़ पढ़ें और करंट अफेयर्स को साथ साथ में करते रहें, साथ में कोई एक सब्जेक्ट उठा के स्टैटिक का वो रिवाइज़ करते रहें, तो उससे तैयारी चलती रहती है, रुकती नहीं है, उससे दिमाग में याद रहती है चीज़ें।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए और एक बार फिर बधाई।
Thank you.
सर मैंने पहले मैंने लॉ करा था, लॉ ग्रेजुएट करी थी, फिर मैं प्रैक्टिस में तो नहीं गया। तो मेरा सपना था मैं PCS करूं। PCS मैंने दिया भी था, तो इन बिटवीन फैमिली की वजह से मुझे बिजनेस में आना पड़ गया, तो मैं PCS कंप्लीट ना करके बिजनेस में ही आ गया था। तो अब मेरा टाइल वगैरह का बिजनेस है एट प्रेजेंट, तो लेकिन मैंने बच्चों को अपने मोटिवेट करा है कि बेटा आपने पढ़ना है और आप लोग अच्छे अधिकारी बनना है, एक जिसको एग्जाम्पल पेश करनी है अच्छे अधिकारी बन के। तो बेटी क्योंकि बड़ी है तो बेटी को पहले बोला मैंने कि आप करो PCS या आईएएस करो। तो बेटी ने अभी जिस सिविल सर्विसेज की तैयारी करी थी, तो आज भगवान का शुक्र है कि उसने बेटी बेटी को आज इस काबिल बना दिया, उसकी मेहनत उसकी सफल बना दी और मैं उसका बड़ा शुक्रगुजार हूँ, आपका भी शुक्रगुजार हूँ, आप लोग हमारे आए इस शुभ अवसर पर।
नितिका जी, ये बताइए कि क्योंकि आकांक्षा ने जिस तरह से क्लियर किया है और फोर्थ रैंक आई है, पहली प्रतिक्रिया आपकी क्या है और थोड़ा बताइए आकांक्षा के बारे में, पढ़ने का क्या उसका शेड्यूल था या किस तरह से वो रहती थी, क्या उम्मीद थी, क्या आपको लगता था इस तरह के सपना उसका जो है वो पूरा हो पाएगा?
हम सबको, पूरे परिवार को बहुत खुशी है कि आकांक्षा ने ये पद हासिल किया है। और ये तो मानना पड़ेगा कि वो दिन रात ही पढ़ती रहती थी, मतलब कोई त्यौहार हो कोई कुछ हो, वो सारा दिन पढ़ती रहती थी। रात को दो दो तीन तीन बजे तक मतलब निरंतर पढ़ती थी। कोई शादी ब्याह हो, किसी का बर्थडे हो, तो उससे भी वो प्रभावित नहीं होती थी। सारा टाइम उसको बस ये था कि पढ़ना है, पढ़ना है और पढ़ना है। एक दो बार पेपर में अटेम्प्ट में इसके एक दो नंबर से कम भी हुए तो आके ये थोड़ा इसका मूड भी ख़राब हुआ, लेकिन फिर इसने फिर ठाना और फिर इसने ये वापस UPPCS का एग्ज़ाम दिया और इसने ये रैंक हासिल करी।
बच्चे अपने सपने को लेकर आ, कई बार आ, जो है वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, तो ऐसे जो युवा हैं उनको एक प्रेरणा जो है वो आकांक्षा गुप्ता से मिल सकती है और जाहिर तौर पर सपना पूरा करने के लिए मेहनत तो करनी ही होगी। कैमरा पर्सन प्रवीण सोनकर के साथ नवीन उनियाल, ईटीवी भारत।